नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Shiksha academy में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं Reasoning के missing number का पार्ट दूसरा, जिसमें हम प्रमुख पाँच प्रश्न यहाँ पर डिस्कस करेंगे जो कि आपकी आगामी एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो चलिए दोस्तों, बिना कोई देरी किए हुए आज का यह वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों पहले वीडियो में हमने बात की थी क्वेश्चन नंबर एक से लेकर पाँच तक के बारे में। क्वेश्चन एक से पाँच तक सॉल्व किए थे। यदि आपने वह नहीं देखा हो तो उसकी लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। और आज हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर सिक्स से लेकर टेन तक, यानी पाँच क्वेश्चन यहाँ पर सॉल्व करके बताएंगे। और आप पूरा वीडियो देखने के बाद हमें आप कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको यह वीडियो कैसा लगा है। तो चलिए आज का यह वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो प्रश्न अपना पहला है इकहत्तर, तिरसठ और पचपन, इसके बाद क्वेश्चन यानी खाली स्थान की जगह पर कौन सा अंक आने वाला है। तो देखिए सीरीज कैसी बन रही है। सबसे पहले अपन क्या सीरीज को देखते हैं। तो सीरीज इकहत्तर से तिरसठ, तिरसठ से पचपन हो रहा है, यानी कि यह क्या हो रहा है, यह माइनस हो रहा है। क्या हो रहा है यहाँ पर, माइनस हो रहा है। तो आप देखेंगे कि यह कितना माइनस यहाँ पर हो रहा है। तो इकहत्तर ऐसे आप तिरसठ को माइनस करेंगे तो कितना बचेगा, यह आठ का डिफरेंस है इनके बीच में। इसके बाद देखिए तिरसठ और पचपन, तिरसठ और पचपन का माइनस करेंगे तो कितना, इनका भी आठ का डिफरेंस इनका भी यहाँ पर आ रहा है। इसके बाद आप पचपन में से कितने आठ घटाएंगे, पचपन में से कितने आठ घटाएंगे यदि, तो यह कितना आ जाएगा, तो देख यहाँ पर आ जाएगा सैंतालीस आ जाएगा। तो यह जो डिफरेंस है कितने का, माइनस आठ का है, ठीक है। इकहत्तर से तिरसठ में कितना हुआ, माइनस आठ हुआ। फिर तिरसठ से पचपन भी माइनस आठ हुआ। अब पचपन से यदि माइनस कितना होगा, आठ होगा, तो आंसर क्या आ जाएगा, आंसर यहाँ पे आ जाएगा सैंतालीस आ जाएगा। तो राइट आंसर अपना यहाँ पर दिया हुआ है ऑप्शन नंबर ए यानी सैंतालीस। तो पचपन के बाद जो नंबर आएगा वह रहेगा कितना, सैंतालीस रहेगा। देखिए बहुत ही आसानी से आप इसको सॉल्व कर सकते हैं, लेकिन इसमें सबसे पहले समझना होता है कि सीरीज में कौन सा लॉजिक लग रहा है, ठीक है। इसके साथ आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न यहाँ पर है सातवां नंबर का, और यहाँ पर देखिए दस, सोलह, पच्चीस और सैंतीस, यहाँ की इस सीरीज में क्या हो रहा है, तो इस सीरीज में हो रहा है, इसमें नंबर बढ़ रहे हैं। क्या हो रहा है, इसमें नंबर बढ़ रहे हैं। तो देखिए कितने नंबर बढ़ रहे हैं, तो देखिए सबसे पहले यहाँ पर कितना है, यहाँ देख लें दस है, दस से कितना सोलह हो रहा है। सोलह होने के बाद यहाँ पर इनका डिफरेंस कितना है, तो इनका डिफरेंस है प्लस छः, इनका डिफरेंस आ रहा है। फिर सोलह से कितना हो रहा है, सोलह से पच्चीस हो रहा है, तो इनका डिफरेंस यहाँ पर देखिए कितना है, तो इनका डिफरेंस प्लस नौ है।
इसके बाद देखेंगे पच्चीस से कितना हो रहा है, पच्चीस से सैंतीस हो रहा है, कितना सैंतीस हो रहा है। अब सैंतीस, पच्चीस से सैंतीस का डिफरेंस है वह कितना है, वह यहाँ पर बारह है। इसके बाद सैंतीस के बाद जो यहाँ पर क्या है, यहाँ पर है खाली स्थान यानी क्वेश्चन मार्क है। यहाँ पर आपको संख्या ढूंढनी है। तो देखिए आप लॉजिक लगा लीजिए, पहले छः हो रहा है, उसके बाद नौ और फिर हो रहा है यहाँ पर बारह हो रहा है। तो इसके बाद फिर कौन सा नंबर यहाँ पर आएगा, आप खुद अंदाज लगा सकते हैं। लॉजिक कौन लग रहा है, लॉजिक यहाँ पर देखिए फिर छः से कितना हो रहा है, छः से हो रहा है नौ, यानी कितने प्लस तीन हो रहा है, कितने प्लस तीन हो रहे हैं। इसके बाद नौ से बारह में जाएंगे तो प्लस तीन हो के बारह हो जाएगा। अब बारह में प्लस कितने करेंगे, बारह में प्लस अपन तीन करेंगे तो यह कितना हो जाएगा, यह हो जाएगा पंद्रह हो जाएगा। अब सैंतीस में यदि अपन पंद्रह जोड़ेंगे, सैंतीस में कितना पंद्रह जोड़ेंगे तो यह कितना हो जाएगा, यह हो जाएगा बावन, यानी कितना बावन हो जाएगा। तो क्वेश्चन मार्क की जगह पे कौन सा ऑप्शन आएगा, ऑप्शन नंबर we आएगा फिफ्टी टू, यानी बावन नंबर का जो नंबर है यहाँ पर वह राइट आंसर हो जाएगा। यानी सोलह दस सोलह पच्चीस और सैंतीस के बाद जो नंबर आएगा वह कौन सा नंबर है, वह है बावन नंबर, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, इसके बाद चलिए देखिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन अपना है यहाँ पर आठवें नंबर का क्वेश्चन क्या दिया है, सबसे पहले यहाँ पर दिया है क्वेश्चन मार्क दिया है, फिर यहाँ पर नौ पच्चीस उनचास एक सौ इक्कीस और एक सौ उनहत्तर यहाँ पर दिया है। तो सबसे पहले आपको बताना है कि क्वेश्चन मार्क की जगह पे क्या आएगा। ऑप्शन में है एक तीन दो और कितना है चार है। इसमें से कौन सा नंबर यहाँ पर आएगा। सबसे पहले अपन को यहाँ देखेंगे कौन सा लॉजिक यहाँ पे लग रहा है। तो देखिए किस टाइप से अपन लॉजिक देखेंगे, यह आपको नंबर समझ में आ रहे होंगे कि यह नंबर कौन से नंबर है या फिर किस नंबर है। तो देखिए सबसे पहले नौ क्या है, नौ पच्चीस उनचास और इक्कीस, ये आपको देख के ही लग रहे हैं कि ये किसी संख्या के वर्ग हैं, यानी कि नौ जो है वह किसका, तीन का वर्ग है। ठीक है, इसके बाद पच्चीस है, पच्चीस किसका वर्ग है, तो पच्चीस है पाँच का वर्ग। और उनचास, उनचास किसका वर्ग है, उनचास है सात का वर्ग। एक सौ इक्कीस, एक सौ इक्कीस कितने कितने का है, तो यह है ग्यारह का स्क्वायर है, ठीक है, यानी वर्ग है। और एक सौ उनहत्तर यह कितने का, यह है तेरह का स्क्वायर है, कितने का, तेरह का स्क्वायर है। तो देखिए यह सभी कौन सी हैं, अभाज्य संख्याओं के वर्ग हैं। कौन सी अभाज्य संख्याओं के यहाँ जो वर्ग दिए हुए हैं। तो नौ के जो पहले यानी कि तीन के पहले जो अभाज्य संख्या है वह क्या आएगी, तो तीन के पहले अभाज्य संख्या कितनी रहती है, दो रहती है। तो दो का स्क्वायर कितना हो जाएगा, दो का स्क्वायर हो जाएगा चार। तो यानी नौ के पहले जो यहाँ पर क्वेश्चन मार्क दिया हुआ है, यहाँ पर कौन सा अंक आएगा, यहाँ आएगा चार, यानी ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर दिया हुआ है चार, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा चार हो जाएगा। अब देखिए यह चार, नौ, पच्चीस, उनचास, एक सौ इक्कीस और एक सौ उनहत्तर, यह सभी अभाज्य संख्याओं के वर्ग यहाँ पर लिखे गए हैं। तो क्वेश्चन मार्क की जगह पे कौन सा अंक पॉइंट वो आएगा, डिजिट आएगा, तो यह चार डिजिट आएगा। ठीक है, यह इसके बाद चलते हैं आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न यहाँ पर देख लेते हैं। Question number nine. Question number nine यहाँ पर क्या कह रहा है, यह कह रहा है नौ, अठारह, छत्तीस, बहत्तर और एक सौ चवालीस। उसके बाद है यहाँ पर क्वेश्चन मार्क, ये क्वेश्चन मार्क की जगह पे आपके लिए ऑप्शन दिए हैं दो सौ अट्ठासी, दो सौ नवासी, दो सौ बानबे और दो सौ पंचानबे यहाँ पर ऑप्शन दिए हैं। तो राइट आंसर क्या आएगा, चलिए इसको भी आसानी से सॉल्व करके देख लेते हैं। देखिए यहाँ पर सबसे पहले देखेंगे आखिर इसमें हो क्या रहा है। तो देखिए यह बढ़ते क्रम में है यानी प्लस हो रहा है, तो प्लस कितना हो रहा है, तो देखिए सबसे पहले यहाँ पर देखेंगे नौ से कितना हो रहा है, नौ से हो रहा है अठारह, कितना अठारह हो रहा है, तो यह कितना प्लस हो रहा है, यह इसमें नौ प्लस हो रहा है। इसके बाद अठारह से कितना छत्तीस हो रहा है, छत्तीस में कितना, छत्तीस में भी अठारह प्लस हो रहा है। ठीक है, इसके बाद छत्तीस के बाद अपन जाएंगे बहत्तर पे, तो बहत्तर में क्या हो रहा है, बह छत्तीस में यह कितने का डिफरेंस है, यह भी छत्तीस का डिफरेंस, यानी छत्तीस में छत्तीस प्लस होंगे तो बहत्तर हो जाएगा। इसी प्रकार से आप आगे जाएंगे तो यह कौन सी संख्या हो रही है, बहत्तर के बाद एक सौ चवालीस हो रही है, तो इसमें कितने प्लस हो रहे हैं, इसमें भी बहत्तर प्लस हो रहे हैं। अब आगे का नंबर यदि आपको फाइंड करना है तो आपको एक सौ चवालीस में कितना, एक सौ चवालीस ही जोड़ना होगा, कितना जोड़ना होगा, एक सौ चवालीस ही जोड़ना होगा। तो आप देखिए यहाँ पर एक सौ चवालीस में आप कितना जोड़ेंगे, एक सौ चवालीस जोड़ेंगे तो कितना आएगा, तो यह आएगा आपका आठ, आठ और दो, यानी कि दो सौ अट्ठासी आ जाएगा। कितना, दो सौ अट्ठासी आ जाएगा। तो दो सौ अट्ठासी अपन ऑप्शन में देखेंगे तो ऑप्शन नंबर ए में यहाँ पर दिया हुआ है दो सौ अट्ठासी, तो राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए दो सौ अट्ठासी इज़ राइट आंसर. यानी एक सौ चवालीस के बाद जो क्वेश्चन मार्क की जगह पे नंबर आएगा वह कितना रहेगा, वह रहेगा दो सौ अट्ठासी यहाँ पर रहेगा।
देखिए हर एक क्वेश्चन में कोई ना कोई नया लॉजिक तो रहता ही है, आपको केवल लॉजिक ढूंढना होता है कि कौन सा लॉजिक इसमें लग रहा है और क्वेश्चन अपने आप ही इस जल्दी से सॉल्व आप कर लोगे। इसके बाद चलते हैं वीडियो के आखिरी क्वेश्चन पर, जो आखिरी क्वेश्चन यहाँ पर है दसवां नंबर का, और यह क्वेश्चन है कि सात, दस, चौदह और उन्नीस, इसके बीच यहाँ पर क्वेश्चन मार्क दिया हुआ है और लास्ट में है बत्तीस, यानी इनके जो क्वेश्चन मार्क की जगह पे कौन सा आएगा, ऑप्शन है बीस, अठारह, पच्चीस और यहाँ पर सत्ताईस। तो देखिए यहाँ पर लॉजिक सबसे पहले अपन को क्या करना है, सबसे पहले अपन को इसमें लॉजिक ढूंढना है कि आखिर इसमें कौन सा लॉजिक लग रहा है। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए यह क्या, सबसे पहले लॉजिक अपन को देख के ही समझ में आ जाता है कि यह बढ़ते क्रम में है, तो यह कुछ संख्या इसमें प्लस हो रही है। तो प्लस में अपन देखेंगे कितना प्लस यहाँ पर हो रहा है। तो सबसे पहले किसको पकड़ेंगे अपन, सात को उठाएंगे। अब सात से कितना हो रहा है, सात से हो रहा है दस, तो दस में कितना, सात में कितना प्लस हो रहा है, तो यह कितना तीन प्लस हो रहा है, तो सात हो रहे हैं। सात के दस के बाद अगली संख्या क्या है, अगली संख्या है चौदह। अब यहाँ पर कितनी प्लस हो रहा है, तो यह पर हो रहे हैं चार प्लस यहाँ पर हो रहा है। इसके बाद चौदह के बाद कौन सा नंबर आ रहा है, तो यह नंबर आ रहा है उन्नीस नंबर आ रहा है। तो चौदह में कितना पाँच प्लस होने के बाद उन्नीस आएगा। अब उन्नीस के बाद कितना प्लस होएगा कि यहाँ पे क्वेश्चन मार्क की जगह पे अंक आ जाएगा। फिर उसके बाद कितना हो रहा है, उसके बाद बत्तीस यहाँ पर हो रहा है। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर आप समझ गए होंगे कितना, देखिए सबसे पहले तीन, चार और फिर पाँच, तो अपन उन्नीस में कितना छः जोड़ेंगे, कितना जोड़ेंगे, पाँच के बाद कौन सा छः अंक आएगा, तो इसमें अपन छः जोड़ेंगे। तो यदि उन्नीस में छः जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा, यह पच्चीस हो जाएगा। अब पच्चीस में सात जोड़ेंगे तो यदि बत्तीस आ जाएगा तो अपना आंसर सही हो जाएगा। यदि पच्चीस में अपन सात जोड़ेंगे तो क्या आ जाएगा, बत्तीस आ जाएगा। यानी पच्चीस जो यहाँ पर डिजिट आया है वह अपना राइट आंसर हो जाएगा। यानी उन्नीस और बत्तीस के बीच में कौन सा पच्चीस डिजिट आएगा, यानी ऑप्शन नंबर जो सी दिया है वह इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों इसी के साथ यह वीडियो हमारा समाप्त होता है। हमने इसमें सॉल्व किए हैं मिसिंग नंबर के पांच इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि आपके आगामी एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यदि आपने हमारा इस वीडियो को पूरा देखा हो तो प्लीज़ हमें कमेंट करके आप ज़रूर बताएं कि आपको यह वीडियो कैसा लगा है। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों बाय।